भैया मार क्यों रहे हो उसे?
अपने कारनामों को लेकर आए दिन यूपी पुलिस चर्चा में रहती है। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें एक पीड़ित व्यक्ति शहर कोतवाल से न्याय मांग रहा है, लेकिन कोतवाल ने उसे धमकाते हुए थप्पड़ जड़ दिया, जिससे वह जमीन पर गिर गया। हालांकि कई लोगों ने यह भी कहा कि साहब इसे पीट क्यों रहे हो।
हरदोई का दारोगा थप्पड़बाज है। आप इस वीडियो में साफ तौर पर देख सकते हैं कि युवक को दारोगा ने किस तरह से इंसाफ मांगने पर थप्पड़ जड़ दिया। युवक का कसूर सिर्फ इतना था कि वह मोबाइल से वीडियो बना रहा था। मनबड़ पुलिस किस तरह से फरियादियों के साथ बर्ताव करती है, इस तरह की तस्वीरों से साफ बयां हो जाता है। वायरल वीडियो हरदोई जिले के DM चौराहा का बताया जा रहा है, जहां पर पुलिस को जानकारी मिली थी कि पिहानी थाना क्षेत्र का एक व्यक्ति नौ दिन से लापता था। उसका शव लखनऊ जनपद के काकोरी खानपुर शारदा नहर से बरामद हुआ था। परिजन पिहानी पुलिस पर लापरवाही का आरोप लगाते हुए DM चौराहा पर शव रखकर जाम लगाना चाह रहे थे, लेकिन इस बात की जानकारी शहर कोतवाल को हो गई। फिर क्या था, कोतवाल साहब दल बल के साथ मौके पर पहुंच गए। जैसे ही पीड़ित परिवार पिकअप डाला से नीचे उतरकर खड़े हुए, वैसे ही शहर कोतवाल ने धमकाते हुए काफी डांटा। इसी बीच दूसरे युवक को थप्पड़ मार दिया, जिससे वह जमीन पर गिर गया। घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से वायरल हो रहा है।
इस तरह की तस्वीरें देखने के बाद आप समझ गए होंगे कि उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था कितनी बदहाल है, किस तरह से पुलिस वाले फरियादियों के साथ बर्ताव करते हैं। एक तरफ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogiadityanath पुरजोर कोशिश करते हैं कि यूपी में कानून व्यवस्था चाक चौबंद हो, वहीं दूसरी तरफ यूपी पुलिस का बर्ताव cm yogi के अरमानों पर पलीता लगा रही है।